Welcome back to my YouTube channel Yoneek classes. आज हम देखेंगे क्लास ट्वेल्थ की जो सीबीएसई ने रिलीज़ किया है अभी अभी क्लास ट्वेल्थ का हिस्ट्री का जो सैम्पल हिस्ट्री का जो सीबीएसई ने अपना सिलेबस रिलीज़ किया है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन से लेकर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का, उसे हम देखेंगे। दो टर्म में आपके एग्ज़ाम होंगे। कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन को देखते हुए दो टर्म में एग्ज़ाम कर दिए। जो टर्म वन है, सेमेस्टर वन है आपका, उसमें आपके एमसीक्यू बेस्ड जो क्वेश्चन है वो आएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे सारे के सारे। और जो टर्म टू है उसमें आपके क्या होंगे, एमसीक्यू भी आएंगे, साथ ही साथ आपका जो रिटन एग्जाम होगा वो भी होगा उसमें। तो देखिए चैप्टर टर्म वन में कौन कौन से हैं आपके हैं। चैप्टर वन है, इसमें चैप्टर टू है, चैप्टर थ्री है, चैप्टर फोर है, सिक्स है, सेवन है। यानी आपका एक से लेकर सेवन तक का चैप्टर जो है वो सारे के सारे चैप्टर आपके टर्म वन में आएंगे। बस आपको याद रखना है इसमें से आपको जो चैप्टर फाइव है वो कट कर दिया गया है। अब इसके साथ देखिए ये कितने मार्क्स आपका ले रहा है, ये आपके फोर्टी मार्क्स ले रहा है, यानी कि सिक्स और सेवन जो है इसमें से आपके टोटल पंद्रह नंबर जो बनेंगे, यानी कि पंद्रह नंबर आपके यहाँ से कवर होंगे आपके एग्जाम में। अब देखिए जो ट्वेंटी फाइव नंबर हैं वो आपके चैप्टर वन से लेकर फोर तक फर्स्ट बुक जो है उसमें से आपके ट्वेंटी फाइव मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल फोर्टी मार्क्स का होगा ये। और दूसरा जो और आपको दूसरा जो टर्म होगा वो भी फोर्टी मार्क्स का होगा और बीस नंबर के आपके क्या होगा, प्रैक्टिकल होगा। अब देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं ईंटें मनके और अस्थियाँ जो है चैप्टर वन ये आपका आ रहा है, राजा किसान और नगर आपका आ रहा है, बंधुत्व जाति और वर्ग आपका आ रहा है, विचारक विश्वास और इमारतें चैप्टर फोर, ये सारे के सारे आ रहे हैं। बस आपका ये जो यात्रियों के नजरिए है ये आपका कट कर दिया गया है। भक्ति सूफी परंपराएं हैं ये भी आपका आ रहा है, आपको ध्यान रखना है। तो ये छः तक ये हैं और सातवां जो है आपका सातवां जो आपका ये है एक साम्राज्य की राजधानी विजयनगर, ये भी आपका आ रहा है। तो ये जो सात चैप्टर हैं ये आपके आएंगे टर्म वन में, आपको ध्यान रखना है। और ये चालीस नंबर के होंगे, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन आएंगे इनमें से। तो इन चैप्टर के आपको क्या करना है, रिटर्न प्रैक्टिस नहीं करनी है, केवल और केवल एमसीक्यू क्वेश्चन की तैयारी करनी है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप चाहे एक्सप्लेनेशन करें या ना करें, आपको एक्सप्लेनेशन पर ध्यान देना ही नहीं है। इनमें से आपसे नहीं पूछे जाएंगे क्वेश्चंस एक्सप्लेनेशन के लिए, आपसे ओनली एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस ही पूछे जाएंगे। अब देखिए जो टर्म टू है उसका क्या सिलेबस है, सेमेस्टर टू का क्या सिलेबस है। तो सेमेस्टर टू में आपका क्या है, जो चैप्टर नाइन है वो आएगा, वो दस नंबर आपके वेटेज लेता है इसमें। चैप्टर टेन है, इलेवन, थर्टीन और फिफ्टीन, इसमें से आपका कौन सा चैप्टर कट है, और ये सारे के सारे आपके थर्टी नंबर की वेटेज लेते हैं मार्क्स में। कौन कौन सा इसमें से कट है आपका, इसमें से ट्वेल्व से लेकर ट्वेल्व जो है वो कट है आपका, और जो फोर्टीन है ये दो चैप्टर आपके कट कर दिए गए हैं, डिलीट कर दिए गए हैं, आपको ध्यान रखना है। अब देखिए ये टोटल चालीस नंबर की होंगे और इसमें आपके मैप जो क्वेश्चन है वो दोनों टर्म में पूछे जाएंगे, आपको ध्यान रखना है। यानी कि जो टर्म वन है उसमें एम सी क्यू क्वेश्चन होंगे तो उसमें मैप दिखाकर आपको एम सी क्यू क्वेश्चन दे दिए जाएंगे। आपको पता होगा हिस्ट्री में ये किया जा रहा है कि आपको जो केस स्टडी बेस्ड जो क्वेश्चन है वो दिए जा रहे हैं, और उसके जो हमने जितने भी सी बी एस ई ने दिए थे हमने सारे के सारे केस स्टडी बेस्ड जो क्वेश्चन है वो बना दिए हैं, हिंदी मीडियम में प्रोवाइड कर दिए हैं आप सभी के लिए, क्योंकि सी बी एस ई ने इंग्लिश मीडियम में दिया था। उसमें सारे के सारे जितने भी क्वेश्चन है एम सी क्यू टाइप क्वेश्चन है, और वो सारे के सारे क्या है, या तो मैप दिखाकर या पिक्चर दिखाकर आपको उनके क्वेश्चन पूछ रखे हैं, या फिर पैराग्राफ दिखाकर, तो उस बेस पे भी आपके क्वेश्चन आएंगे। तो मैप को भी अच्छे से तैयार करना है आपको, स्पेशली बोला गया है। अब देखिए जो चैप्टर सेवन है ये आपका टर्म वन में इंक्लूड कर दिया गया है। अब टर्म टू के लिए क्या सिलेबस है आपका, टर्म टू में आपका क्या है, ये जो एट चैप्टर है वो डिलीट कर दिया गया है, ट्वेल्व चैप्टर जो औपनिवेशिक शहर है वो भी डिलीट कर दिया गया है, और फोर्टीन चैप्टर विभाजन को समझना भी डिलीट कर दिया गया है। अब आएगा क्या आपका, आएगा चैप्टर नाइन। चैप्टर नाइन राजा और विभिन्न वृत्तांत। आपको जैसे पता होगा हमने जो एम सी क्यू क्वेश्चन है वो सारे के सारे कंप्लीट कर दिए हैं चैप्टर वाइज, साथ में नोट्स आपको पहले प्रोवाइड किए हैं, फिर उनके हिसाब से जो क्वेश्चंस हैं उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो दिए हैं, जिससे आपको याद रखने में बड़ी आसानी होगी और समझने में। पहले नोट्स से समझा हमने अच्छे से, फिर हमने एम सी क्यूज़ किए हैं। अब देखिए विद्रोही और राज जो चैप्टर इलेवन है वो आपका आएगा, और जो चैप्टर टेन है आपका, चैप्टर टेन उपनिवेशवाद और देहांत है, ये भी आपका आएगा। तो चैप्टर टेन हो गया, इलेवन हो गया। अब जो चैप्टर थर्टीन है आपका महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन, यहाँ से भी आपके काफ़ी जो है क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, रिटर्न होगा इसका जो एग्जाम है, और एम सी क्यू टाइप क्वेश्चन भी होंगे। और संविधान का निर्माण जो फिफ्टीन चैप्टर भी आपका इंक्लूड किया गया है टर्म टू में। तो आपको एक काम करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से सिलेबस सी बी एस ई का। और आप क्या कर सकते हैं, इन्हें क्या करिए कॉपी में लिख लीजिए जो टर्म वन का सिलेबस है और टर्म टू का, या फिर बुक में आप मार्क कर लीजिए, जिससे कि आप गलती से कोई दूसरा चैप्टर ना रीड कर लें। इनकी आपको रिटर्न भी करनी है प्रैक्टिस, और एम सी क्यू टाइप क्वेश्चंस की भी करनी है, और मैप तो आपके दोनों में आएंगे ही। अब देखिए किस टाइप का पैटर्न होगा। तो प्रोजेक्ट जो है आपका ट्वेंटी मार्क्स का होगा, टेन टेन नंबर के दो मतलब कि आपका जो वाइवा हो गया और प्रोजेक्ट हो गया, दोनों शामिल हो जाएंगे इसमें। और इसके साथ साथ ट्वेंटी मार्क्स ये हो गए प्रोजेक्ट के आपके, टर्म वन के फोर्टी मार्क्स, टर्म टू के फोर्टी मार्क्स, टोटल मिला के हंड्रेड मार्क्स आपके हो जाते हैं। तो इसी के साथ ये जो चैप्टर और किस टाइप से आएंगे क्वेश्चंस, कहाँ से ज़्यादा वेटेज है, कहाँ से कम वेटेज है, उसके अकॉर्डिंग आप प्रिपरेशन करने स्टार्ट कर दीजिए। और टर्म वन के लिए आप प्रिपरेशन कर रही हैं तो एम सी क्यू टाइप क्वेश्चंस आपको करने हैं, और टर्म टू में आपको रिटर्न एग्जाम प्लस में एम सी क्यू करने हैं। और मैप जो है उसे तो आप भूलिए मत, और मैप में भी आपको ध्यान रखना है, टर्म वन में आपको मैप के लिए एम सी क्यू ही करने हैं, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा एम सी क्यूज़ की प्रैक्टिस करेंगे तो आपके मार्क्स के हैं अच्छे आ सकेंगे। आपको क्या करनी है, मेहनत करनी है, मेहनत करेंगे तो सफलता भी मिलेगी।
मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती है, तो मेहनत करते रहिए। आप अगर वीडियो ये अच्छी लगी हो तो आप क्या कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर सकते हैं, जिससे कि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आ सके। Thank you.